दोस्तों सीबीएसई बोर्ड के द्वारा जारी की गई ctet दिसंबर 2022 की ऑफिशियल आंसर की आपने अपने नंबर को देख लिया होगा। तो दोस्तों आप सभी को Wisdom Master की तरफ से बहुत ढेर सारी शुभकामनाएं। और दोस्तों जिनका एक या दो नंबर से रुक रहा है तो आप लोग को अभी हार नहीं मानना है, आप लोग को परेशान नहीं होना है, क्योंकि दोस्तों इसके बाद आपकी जो है रिवाइज्ड आंसर की आएगी, उसके बाद कहीं आपका रिजल्ट आएगा। तो दोस्तों हर साल जो है ctet में एक से दो नंबर नीचे ऊपर होते रहते हैं, तो आपका मान के चलिए कि एक से दो नंबर तो प्लस होना चाहिए, होगा भी। आप लोग अभी से हार मत मानिए जब तक कि आपका फाइनल रिजल्ट नहीं आ जाएगा। और दोस्तों इस वीडियो में हम लोग जानेंगे कि अभी नंबर कितना बढ़ सकता है, कितने नंबर बढ़ने के चांस हैं, तो बने रहिएगा वीडियो के लास्ट तक। हेलो दोस्तों, आप देख रहे हैं Wisdom Master चैनल। अगर आप इस चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब करते वक्त बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलिएगा। दोस्तों देखिए, ऑफिशियल आंसर की में आपने देखा होगा कुछ शिफ्ट के पेपर में नौ लिखा गया है, उसका मतलब यह है कि वह क्वेश्चन गलत है और सभी अभ्यर्थियों को उसका कॉमन नंबर दिया जाएगा। जो गलतियां दोस्तों अभी सीबीएसई बोर्ड ने मान लिया है उसका उन्होंने तो सॉल्यूशन कर दिया है, लेकिन जो गलतियां इग्नोर हुई हैं उसे रिवाइज्ड आंसर की में दिखाया जाएगा। तो आप लोग बिल्कुल भी परेशान ना होइए। जैसा कि आप लोगों को पता होगा कि जो चैलेंज क्वेश्चन की जो डेट दी गई है सत्रह तक, तो आप लोग जो आपका जेन्युइन क्वेश्चन है आप उस पर ऑब्जेक्शन कर सकते हैं। ऑब्जेक्शन के बाद जो आपका रिवाइज्ड आंसर की आएगा दोस्तों, तो एक दो नंबर आपका तो बढ़ेगा ही। दोस्तों देखिए, दो केस में नंबर बढ़ने के चांस रहते हैं, एक तो नॉर्मलाइजेशन के तहत या फिर चैलेंज को लेकर के, चैलेंज क्वेश्चन जो आपका सत्रह तक जो डेट जिसकी दी गई है। दोस्तों इस बार के दिसंबर 2022 की नोटिफिकेशन में जो नॉर्मलाइजेशन मेंशन ही नहीं किया गया है, तो उसको तो भूल ही जाइए कि नॉर्मलाइजेशन होगा या नहीं होगा, ये तो होना नहीं है क्योंकि मेंशन ही नहीं किया गया है। और अब हम लोग रिवाइज्ड आंसर की की अगर बात करें, जो आपके क्वेश्चन चैलेंज की बात करें, तो आपका रिवाइज्ड आंसर की जो आएगा, तो दोस्तों अगली बार की बात मैं बताऊं तो पिछले साल जो आपका ctet का एग्ज़ाम हुआ था उसमें पैसेज के जो नौ नंबर क्वेश्चन आते हैं ना, वो पूरे गलत थे और पैसेज अलग था, उसका क्वेश्चन अलग था। तो फिर उसके बाद जो रिवाइज्ड आंसर की आई ना, तो उसमें ये जो लास्ट शिफ्ट का था ctet का, जो लास्ट शिफ्ट का अगले साल का जो पेपर था उसमें ऐसा हुआ था फर्स्ट पेपर में, तो उनके जो नौ नंबर थे वो पूरे टोटल हर अभ्यर्थी को नौ नौ नंबर कॉमन नंबर मिले थे। तो दोस्तों मैं यही कहूँगी, अभी जिनका भी एक आध नंबर से एक दो नंबर से रुक रहा है तो आप लोग बिल्कुल भी मत परेशान होइए, बिल्कुल मत हार मानिए, क्योंकि अगर आप लोगों ने देखा ही होगा आंसर की में जिनका भी नौ लिख कर क्या रहा है, समझ लीजिए उस पर कॉमन नंबर मिलना ही मिलना है। और जो अभी चैलेंज कर रहे हैं बच्चे क्वेश्चन पे, जिस क्वेश्चन पे जो जेन्युइन क्वेश्चन है चैलेंज करेंगे उस पर भी आपके चांसेस रहेंगे नंबर बढ़ने के, तो आप लोग बिल्कुल भी घबराइएगा नहीं। और उस बार तो दो तीन महीने बाद रिजल्ट निकलने के दो तीन महीने बाद तक जो है सबको एक नंबर कॉमन नंबर दिया गया था, लेकिन वो ctet ने ऑफिशियली उसको बताया नहीं, कोई सॉलिड रीज़न उसका नहीं दिया कि क्यों एक नंबर बढ़ाया गया, बट सबका एक एक नंबर जो है प्लस हुआ था, रिजल्ट के बाद की बात बता रहे हैं। तो दोस्तों इस बार भी आप लोगों को थोड़ा सा पेशेंस रखना है, बिल्कुल भी घबराना नहीं है। मैं आप क्योंकि एक नंबर दो नंबर से जब किसी का रुकता है तो बहुत हर्ट होता है, उस चीज़ को मैं समझ सकती हूँ, लेकिन आप मैं बार बार बोल रही हूँ उसके लिए आप लोगों को घबराना नहीं है, क्योंकि हर बार ctet का ये होता रहता है, एक दो नंबर नीचे ऊपर होता रहता है तो वो प्लस हो जाएगा, आप लोग घबराइए नहीं, ठीक है। और थोड़ा सा पेशेंस रखिए, आपका आप भी क्वालिफाई कर जाएंगे। मैं आप सभी के लिए दुआ करूंगी कि जिनका एक से दो नंबर से रुक रहा है आप लोग क्वालिफाई कर लें। तो दोस्तों ये थी आज की अपडेट, पूरी जानकारी कैसी लगी, अच्छी लगी हो तो शेयर करिएगा और Wisdom Master को सब्सक्राइब करिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, take care, thank you.